नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो? I hope सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम pashu parichar का जो अपना बी पार्ट रहता है उसका एक टॉपिक करने वाले हैं। जी हाँ, जो जितने भी उसके क्वेश्चन बनते हैं महत्वपूर्ण और जिसमें अपनी पशु शब्दावली से संबंधित क्वेश्चन है वो रहने वाले हैं। और दस दस क्वेश्चन को लेकर अपने छोटे छोटे वीडियो आपको छोटे कैप्सूल के रूप में मिलेंगे, तो बिल्कुल वीडियो को अंत तक जरूर देखें, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आज का पहला क्वेश्चन है कि एक कुबड़ वाले ऊँट का वैज्ञानिक नाम है वो क्या है, ये आपसे पूछा गया। तो ऑप्शन आपके सामने है केमिलस बैक्टीरिनियस, दूसरा है केमिकल ड्रोमेडेरियस, तीसरा है केप्रा हिरकस और चौथा है ए व बी दोनों। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक कुबड़ वाले ऊंट का वैज्ञानिक नाम अगर आपसे पूछे तो आपको ध्यान में रखना है केमेलिस जो ड्रोमेडेरियस है उसे ही बिल्कुल एक कुबड़ वाले ऊंट का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। वहीं अगर बात करें केमिक जो केमिलस बैक्टीरियस है ये दो कुबड़ वाले, अगर पूछ ले दो कुबड़ वाले ऊँट का वैज्ञानिक नाम क्या है तो आपको ध्यान में रखना है केमिलस बैक्टीरियस। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है एन बी ए जी आर के अनुसार भारत में ऊँटों की कुल कितनी नस्लें पंजीकृत हैं? ऊँटों की कुल नस्लों के बारे में आपसे पूछा गया है। बारह है, उन्नीस है, सैंतीस है या नौ है? जी हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है ऊँटों की जो आ, कुल नस्लें हैं वो है दोस्तों नौ है, ठीक है। कितनी है? नौ पंजीकृत है, ध्यान में रखना है। क्या आंसर हो जाएगा? नौ हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? विज्ञान की वह शाखा जिसमें पशुओं का प्रबंधन व पालन पोषण का अध्ययन किया जाता है उसे वो क्या कहते हैं? जी हाँ, ऑप्शन आपके सामने पशु शरीर रचना विज्ञान, पशु चिकित्सा विज्ञान, एनिमल हस्बेंड्री या उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? इसका आंसर हो जाएगा एनिमल हस्बेंड्री। जी हाँ, जो हम पढ़ रहे हैं यही एनिमल हस्बेंड्री है। तो अगर आपसे पूछे विज्ञान की वह शाखा जिसमें पशुओं का प्रबंधन व पालन पोषण का अध्ययन किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो एनिमल हस्बेंड्री। महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला है निम्नलिखित को सुमेलित करना है आपको, ठीक है। एक और पशु दे रखा है, दूसरी ओर उसका जो मांस है उसे किस नाम से जाना जाता है ये दे रखा है। पहला है बकरी, भेड़, हिरण और भैंस, दूसरी ओर बफन, फ्लैश, चेवण और वेनिस और मटन। तो दोस्तों जो बकरी का मांस है उसे बिल्कुल चेवण कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? और चेवण कहते हैं। भेड़ की अगर मैं बात करूं तो इसके मांस को हम कहते हैं मटन। वहीं हिरण की बात करें तो इसके मांस को वेनिसन कहते हैं और भैंस की बात करें तो बफन या फ्लैश कहते हैं। तो बिल्कुल अब देख लीजिए कौन सा जो है इसमें बन रहा है भाई। तो क्या हो जाएगा भाई? बकरी, यानी पहले में जो अपना है दूसरा, पहले में दूसरा और दूसरे में चौथा, यानी कि ऑप्शन डी है यहाँ से अपना राइट होता है दोस्तों। बड़े अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है कि मादा पशु में गर्भाधारण से लेकर प्रसव तक के बीच के समय अंतराल को क्या कहते हैं? ऑप्शन है बंधियाकरण, गर्भकाल, गर्भधारण या फ्री मार्टिन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? जी हाँ, आज जो क्वेश्चन नंबर अपना पाँच है इसका आंसर हो जाएगा गर्भकाल। जी हाँ, क्या होता है? मादा पशु में गर्भ धारण से लेकर प्रसव तक का जो समय होता है उसे गर्भकाल के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, ऊंट में आमाशय का कौन सा भाग है वो अनुपस्थित होता है? रेटिकुलम, रूमन, ओमेजम या एबोजियम। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर छः का आंसर आपको और देना है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी अपना राइट हो जाएगा, ओमेजम। ऊंट में जो आमाशय का भाग अनुपस्थित होता है वो होता है ओमेजम। ठीक है, बड़े अगले क्वेश्चन के लिए, अगले क्वेश्चन बिल्कुल चलते हैं, सात नंबर क्वेश्चन। सात नंबर क्वेश्चन क्या है? रोमन तीज पशु में आमाशय के कुल कितने भाग होते हैं, ये आपसे पूछा है। दो होते हैं, पांच होते हैं, एक होते हैं, ये चार होते हैं। रोमनती पशु में पूछा है आमाशय के कुल कितने भाग होते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा चार। बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण है, चार भाग है वो इसमें होते हैं रोमनती पशु में आमाशय की अगर मैं बात करूँ तो। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से विनिंग किससे संबंधित है? जी हाँ, जो अपनी शब्दावली है उसमें विनिंग किसको कहा जाता है? मुर्गों में प्रजनन क्षमता को समाप्त कर देना, ज्ञाबिन मादा पशु के अंतिम ट्राइम ट्राइमेस्टर में अतिरिक्त दाना देना, छोटे पशु में सींग रोदन करना और नवजात बछड़े को माँ से अलग करके पालना। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है, नवजात बछड़े को माँ से अलग करके पालते हैं तो उसे क्या कहते हैं? विनिंग कहा जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला है निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। <clears throat> आपको वापस सुमेलित वाला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड में आपको इसमें मिलाना है भाई। ठीक है, तो क्वेश्चन देख सकते हो आप, पहला है डीबार्किंग, दूसरा है सीयरिंग, तीसरा है बॉयलर और तीसरा है लेयर, सॉरी चौथा लेयर। अब इनको हमें सुमेलित है वो करना है दोस्तों। तो किस प्रकार हमें सुमेलित करना है? तो जो डीबार्किंग है वो कहते हैं दोस्तों जो मुर्गियों के चोंच का कुछ भाग होता है अगर उसे हम काटते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? डीबार्किंग कहा जाता है, यानी पहला का चौथा यहाँ पर होने वाला है। दूसरा है शियरिंग। शियरिंग किसे कहते हैं? भेड़ों में ऊँट को ऊन को काटना, जो भेड़ों की हम ऊन काटते हैं उसे क्या कहा जाता है? उसे शियरिंग कहा जाता है, बिल्कुल महत्वपूर्ण है। तीसरा है ब्रॉयलर। ब्रॉयलर किसे कहते हैं? तो मांस उत्पादन के लिए पाली गई मुर्गी उसे क्या कहते हैं? ब्रॉयलर कहते हैं। और लास्ट है लेयर। लेयर किसे कहते हैं? तो अंडे उत्पादन के लिए पाली गई मुर्गियाँ उसे क्या कहते हैं? लेयर। तो इससे अपना कौन सा क्वेश्चन निकल के आ रहा है? पहले का चौथा, दूसरे का तीसरा और तीसरे का दूसरा और चौथे का पहला, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ से अपना आंसर है वो हो जाता है दोस्तों। बिल्कुल। अगला है अपना सुअर के मांस को किस नाम से जाना जाता है? आज का लास्ट क्वेश्चन है भाई।
सुअर का जो मांस होता है उसे किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, मटन, मटन हमने देखा, जो अपनी भेड़ है उसके मांस को कहते हैं। वेनिसन हिरण का देख लिया हमने। पोर्क और बीफ बच्चा है, बीफ गाय के मांस को कहते हैं, और जो अपना पोर्क है वो अपना सुअर का मांस हो जाता है। ऑप्शन सी यहाँ से अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा दोस्तों। <clears throat> तो ये थे आज के दस क्वेश्चन। आशा करता हूँ आपको अच्छे या पसंद आए होंगे। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी प्रकार के जो जितने भी अपने टॉपिक है पशु परिचर में बी पार्ट में, उसके सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो बिल्कुल अपनी सीरीज में रहने वाले हैं। तो रोज़ आपको एक वीडियो मिलेगा छोटा सा पाँच से दस मिनट का, जिसमें आप महत्वपूर्ण दस क्वेश्चन है वो बिल्कुल आपको प्राप्त होंगे दोस्तों। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, राम राम सभी को।